जानकार बताते हैं कि यह kisan andolan का टर्निंग पॉइंट हो सकता है, जाटलैंड का जागरण काल हो सकता है और इस सब को जाटों के फिर से राजनीतिक उदय से जोड़कर देखा जा रहा है। अगर सेंटर पॉलिटिक्स में जाटों का जिक्र करें तो इनके दो सबसे बड़े नेता हुए हैं। पहले नेता चौधरी चरण सिंह जो भारत के प्रधानमंत्री रहे और दूसरे नेता चौधरी देवीलाल जो देश के उप प्रधानमंत्री थे। लेकिन इन दोनों के बाद केंद्रीय राजनीति में जाटों का कोई बड़ा चेहरा नहीं चमका। उन्नीस सौ इक्यानवे में डिप्टी पीएम पद से चौधरी देवीलाल के हटने के बाद से केंद्रीय राजनीति में जाटों की जगह खाली है। बताया जा रहा है कि टिकैत की नई पॉलिटिक्स इसी को भरने की कवायद है। दरअसल राकेश टिकैत और नरेश टिकैत के पिता महेंद्र सिंह टिकैत किसानों के सबसे बड़े नेता थे और सवाल यह है कि उनके दोनों बेटे क्या उनके कद तक भी पहुंच पाएंगे।
किसान नेता महेंद्र सिंह टिकैत के नेतृत्व में एक आंदोलन ऐसा भी हुआ था जब केंद्र की तत्कालीन सरकार तक कांप गई थी। वो साल था उन्नीस सौ अट्ठासी, जब दिल्ली के वोट क्लब के पास पच्चीस अक्टूबर को किसानों की एक बड़ी पंचायत हुई। पंचायत में चौदह राज्यों के किसान पहुंचे थे और करीब पाँच लाख किसानों ने विजय चौक से लेकर इंडिया गेट तक कब्जा कर लिया था।
जो स्वाभिमान के साथ लड़ाई लड़ता हो, स्वाभिमान के साथ जिंदा रहना चाहता हो।
सात दिन तक चले इस किसान आंदोलन का असर इतना ज्यादा था कि तब की कांग्रेस सरकार भी दबाव में आ गई थी और तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी को पहल करनी पड़ी थी।
राकेश टिकैत के पिता महेंद्र सिंह टिकैत का जो विश्व प्रसिद्ध आंदोलन उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठासी में किया था, बत्तीस साल पहले, जब उन्होंने पांच लाख किसानों के साथ दिल्ली के राजपथ को पूरा उस पर कब्जा कर लिया था और एक हफ्ते तक किसान अपना बोरी बोरिया बिस्तर गृहस्थी लेकर वहां पर डटे रहे थे। वो इतना शक्तिशाली हुआ था कि तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी को झुकना पड़ा था।
इस आंदोलन से चौधरी टिकैत ने वो कद हासिल कर लिया जिसके आगे प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक झुकने लगे थे। उन्नीस सौ पैंतीस में मुजफ्फरनगर के सिसौली गांव में जन्मे चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत का जीवन किसानों की लड़ाई में बीता। उन्होंने उन्नीस सौ छियासी में bhartiya kisan union का गठन किया और उनकी कोशिश थी कि वो इसे अराजनीतिक संगठन बनाए रखें। चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत ने गांव और किसान के हित के लिए कई कामयाब लड़ाइयां लड़ी। किसान को फसल की कीमत दिलाने से लेकर सामाजिक बुराइयों तक के खिलाफ झंडा उठाते रहे।
कई बार उत्तर प्रदेश सरकार को झुकना पड़ा था। उन्होंने मेरठ कलेक्ट्रेट का एक हफ्ते तक या चौबीस दिनों तक घर घेराव किया था। तो उनमें एक बहुत ज़बरदस्त ताकत थी किसानों को एकजुट करके, उनको आकर्षित करके, प्रभावित करके एकजुट रखने की और आंदोलनों का नेतृत्व करने की। तो वो बिल्कुल एक किंवदंती से बन गए थे महेंद्र सिंह टिकैत।
आखिरी बार दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने प्रेस के माध्यम से ऐलान किया कि देश के प्रधानमंत्री किसानों की समस्या पर गंभीर नहीं हैं और अगर प्रधानमंत्री ने किसान प्रतिनिधियों से बात नहीं की तो दिल्ली को चारों तरफ से बंद किया जाएगा। इससे घबराकर तब प्रधानमंत्री रहे डॉक्टर मनमोहन सिंह को आठ मार्च दो हज़ार ग्यारह को ही किसानों के दल को बुलाकर बात करनी पड़ी थी। तब महेंद्र सिंह टिकैत बीमार थे और किसानों के दल के साथ दिल्ली नहीं आ सके थे और इसके करीब दो महीने बाद पंद्रह मई दो हज़ार ग्यारह को उन्होंने आखिरी सांस ली।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे tv nine Bharatvarsh पर।